बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज मैं u p Firozabad का बहुत ही मशहूर kadhao gosht की recipe शेयर कर रही हूँ। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी हिट कर दीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। सबसे पहले मैंने यहाँ पर राई का तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है और अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको मैंने पतला पतला कट कर लिया है। और प्याज को जो है वो हमें गोल्डन क्रिस्पी फ्राई करके निकालना है। तो यहाँ पर मैं अच्छे से देख सकते हैं आप, लगातार चम्मच चलाते हुए तीन से चार मिनट तक के लिए इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी, जब तक इसके ऊपर गोल्डन और क्रिस्पी सा कलर नहीं आ जाता। तो देख सकते हैं प्याज जो है वो हमारे हो चुके हैं, तो हम इसको अभी साइड में निकाल लेंगे और इसको ठंडा करके हमको इसका फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। और अगर आप चाहें तो इस रेसिपी को नॉर्मल रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन मस्टर्ड ऑयल में ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा ऑथेंटिक बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर मैंने एक चुटकी नमक इसमें ऐड कर दिया है और इसको भी अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें हल्दी और पानी को मिक्स करके वो ऐड कर दूँगी और इसको दो मिनट के लिए बस ढक देंगे। तो हल्दी जो है वो तड़कना ख़त्म हो चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी गोश्त। तो यहाँ पर मैं बड़े का गोश्त यूज़ करूँगी और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गोश्त मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम, ये बिना हड्डी का गोश्त है और इसको भी हम अच्छे से भूनेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे सारे पाउडर मसाले, जिसमें नमक मैं ऐड कर दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ ही मैं ऐड कर दूँगी आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर एक छोटा चम्मच ऐड करूँगी। साथ ही मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी आधा छोटा चम्मच। अब मैं इसमें धनिया पाउडर ऐड करूँगी एक से डेढ़ चम्मच और इसे मैं अच्छे से भून लूँगी। तो अभी आप देख सकते हैं कितना अच्छा और इसका कलर अभी से आना शुरू हो चुका है, क्योंकि हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ किए हैं। अगर आप चाहें तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं इसमें कुछ खड़े गरम मसाले, जिसमें दालचीनी और एक ते एक मैं इसमें ऐड कर दूंगी स्टार फूल, दो हरी इलायची बस इसमें ऐड करूँगी, सिर्फ खुशबू के मसाले हैं ये। और बाकी मैं इसमें गरम मसाला पाउडर आधा छोटा चम्मच ऐड कर दूँगी और फिर हम इसे लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट तक के लिए भून लेंगे। और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक कप फेंटा हुआ दही। दही जो मैंने लिया है वो खट्टा नहीं है और इसको मैंने गैस की फ्लेम को बंद करके इसमें ऐड किया है ताकि दही जो है वो फटे ना। और फिर इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं गैस की फ्लेम को ऑन करूँगी। तो दही को इसमें अच्छे से मिक्स हो जाने देंगे और फिर इसको ढककर पका लेंगे। दही को, दही का पानी जब तक पूरा ड्राई नहीं हो जाता तो इसको दो से पाँच मिनट के लिए हम ढक देंगे।
तो अभी आप देख सकते हैं दही जो है वो अच्छे से हमारा पक रहा है और इसका जो पानी भी है वो सूखना शुरू हो चुका है। तो अब मैं इसमें कच्ची प्याज ऐड करूँगी। तो ये एक मीडियम साइज़ की कच्ची प्याज है जिसको मैंने पतला पतला कट कर लिया है, वो ऐड करेंगे। और साथ ही में मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। तो अदरक लहसुन का पेस्ट मैं इसमें एक बड़ा चम्मच भरकर ऐड करूँगी और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप सारे मसाले जो है वो आपस में अच्छे से मिक्स हो रहे हैं और लगातार चलाते हुए इसको हमें पाँच से दस मिनट तक के लिए भून लेना है ताकि इसमें जो भी पानी है वो सारा ड्राई हो और फिर जो मसाला है वो भुनना शुरू हो जाए। तो इसको भूनते हुए लगभग हो चुके हैं चार से पाँच मिनट। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक ग्लास पानी ताकि गोश्त जो है वो आसानी से गल जाए। एक ग्लास पानी ऐड कर देंगे और फिर इसको हम ढक कर रख देंगे 45 टू 50 मिनट्स बिल्कुल लो गैस पे और बीच बीच में इसको चम्मच चलाते रहेंगे बस। तो अभी ढक कर रख देंगे 40 टू 45 मिनट्स। तो अभी आप देख सकते हैं पूरा पानी इसका जो है वो ड्राई भी हो चुका है और कितना अच्छी इसकी जो रंगत आ चुकी है। और अभी हम गोश्त को चेक भी कर लेंगे कि गोश्त जो है वो गला है या नहीं। तो चलिए चेक कर लेते हैं पहले गोश्त को। अगर थोड़ी सी कसर बाकी रहेगी तो फिर हम थोड़ा सा पानी इसको डाल के रख देंगे, लेकिन नहीं, यहाँ पे गोश्त जो है वो पूरा गल चुका है। और बस आप देख सकते हैं कितना अच्छे से जो मसाला जो है वो भून चुका है। अब जो प्याज का पेस्ट हमने बनाकर रखा हुआ था वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि प्याज और सारे मसाले आपस में अच्छे से मिल जाए। और अब इसको हल्का सा हम ग्रेवी लगा देंगे। तो यहाँ पर मैं आधा ग्लास पानी को जो है वो गर्म कर लूँगी और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी। गर्म पानी ऐड करने से इसका जो है टेस्ट ख़राब नहीं होता है और जो हम ठंडा पानी यूज़ करते हैं तो फिर उसका टेस्ट ख़राब होने लग जाता है सालन का। तो यहाँ पर मैंने आधा ग्लास गर्म पानी इसमें ऐड कर लिया है और बस आप देख सकते हैं कितना अच्छा और डिलीशियस सा ये लग रहा है। इसको तंदूर की रोटी के साथ ज़रूर ट्राई करना। और बस इसमें एक उबाल आ जाने देंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे मखाने। तो मखाने हमें डायरेक्टली इसमें ऐड कर देना है, मखानों को कुछ फ्राई वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली इसमें मखाने आप ऐड कर दीजिए। और फिर ये हमारा डिलीशियस सा kadhao gosht, naan gosht बनकर रेडी हो चुका है। ढक कर रख देंगे दो मिनट के लिए और फिर सर्व करेंगे तंदूर की रोटी के साथ, चपाती के साथ, नान या पराठे के साथ। बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अगर आपके रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी हिट कर दीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके।